Hello friends, नमस्कार। मैं अशोक कुमार अपने चैनल NATURALSCIENCECORNER में एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और टेंस पर चौथा लेक्चर लेकर हाजिर हूं, जिसमें हम बात करने वाले हैं presentperfecttense की, बताने वाले हैं कि इसको डिफाइन कैसे करेंगे, साथ ही साथ इसके यूजेस कहां कहां पे हो सकते हैं, इन तमाम चीजों को लेकर आए हैं आपके सामने। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। presentperfecttense को डिफाइन कैसे करेंगे? डिफाइन करने के लिए बड़ा सा सिंपल आप डेफिनेशन लिख सकते हैं कि it refers to an action or state that either occur at an indefinite time in the past, यानी वैसा एक्शन, वैसी क्रिया या फिर वैसा कोई भी स्टेट, वैसी अवस्था जो कि भूतकाल के अंदर किसी अनिश्चित समय में शुरू हुई हो, या यूं कहें कि कोई काम भूतकाल में शुरू हुआ हो और प्रेजेंट में भी वो जारी हो, तो उसे presentperfecttense के अंदर कंसीडर किया जाता है। अब आइए जान लेते हैं कि इसका यूजेस कहां कहां होता है। उसके लिए तीन यूजेस मैंने बताए हैं जो बड़ा ही कॉमन है और आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि ये यूजेस किस तरह से किए गए हैं। ओके, तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं पहले यूजेस के बारे में, जिसमें लिखा गया है it is often used for an action that started at some time in the past and still continue now. मतलब कि कहता है कि ये सामान्य तौर पे वैसे क्रियाओं के लिए यूज किया जाता है जो किसी समय शुरू हुआ हो भूतकाल में और वो क्या है, अभी भी कंटिन्यू हो रहा हो, राइट। इसमें आमतौर पे इसमें यूज करने के लिए दो चीजें आपके पास होती हैं। एक, ऐसे सेंटेंसेस के अंदर आप फॉर यूज करते हैं या फिर सिंस यूज करते हैं। अब सवाल यहां ये उठता है कि आखिर फॉर कहां यूज करेंगे और सिंस कहां यूज करेंगे। जी हाँ दोस्तों, फॉर वैसी जगहों पे यूज करेंगे जहां क्या दिया गया हो, समय की लंबाई दी गई हो, लेंथ, यानी पीरियड ऑफ टाइम की बात जब करते हैं, समय की अवधि की बात करते हैं कि एक खास अवधि में, पीरियड ऑफ टाइम में अगर कोई बात कही जा रही हो या कोई एक्शन हो रहा हो तो वहां पे हम लोग फॉर का इस्तेमाल करेंगे। वहीं दूसरी बात करेंगे अगर सिंस की, तो सिंस हम लोग किस में स्टार्ट करते हैं, जहां एक स्पेसिफिक स्टार्टिंग टाइम दिया गया हो, यानी एक खास स्टार्टिंग समय दिया गया हो जिससे हमें पता चले कि वो presentperfecttense में है, तो वैसे सेंटेंसेस के अंदर सिंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टार्टिंग टाइम कहने का मतलब कि मान लो कोई कहे कि उन्नीस सौ नब्बे से, दो बजे से, सोमवार से, इस तरह का कोई स्पेसिफिक टाइम दिया गया हो स्टार्टिंग टाइम, तो वहां पे सिंस यूज करेंगे। और जहां केवल पीरियड ऑफ टाइम दिया गया हो, जैसे दो घंटे से, उन उसके बाद दो सालों से, पाँच सालों से, तो इस तरह का जब पीरियड ऑफ टाइम दिया गया हो तो वहां पे हम लोग फॉर का इस्तेमाल करेंगे। आइए एग्जाम्पल से समझते हैं। स्टार्टिंग टाइम यहाँ दिया जा रहा है तो हम ऐसी सेंटेंसेस के अंदर सिंस का इस्तेमाल करेंगे। जहां पीरियड ऑफ टाइम दिया जाएगा वैसे सेंटेंसेस में हम लोग किसका इस्तेमाल करेंगे, फॉर का इस्तेमाल करेंगे। I hope ये क्लियर हो गया होगा। तो ये जानना जरूरी है कि फॉर का इस्तेमाल कहाँ करेंगे और सिंस का इस्तेमाल कहाँ करेंगे। और ये दो एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो गया होगा, जिसमें हमने लिखा कि he has lived in Delhi for five years, यानी फाइव इयर्स क्या है, एक टाइम पीरियड है, इसलिए उसके पहले फॉर लगाया गया। ठीक उसी तरह से she has worked at the university since nineteen ninety, जहां पे क्या है स्टार्टिंग टाइम दिया गया है एक स्पेसिफिक उन्नीस सौ नब्बे नाइनटीन नाइंटी, इस वजह से यहां पे फॉर की जगह क्या यूज किया गया है, सिंस यूज किया गया है। आइए दूसरे यूजेस में चलते हैं। इसका दूसरा यूज क्या है, कहता है to say that something happened. ये कहा जाता है कि कुछ चीजें हुई हैं या फिर नहीं भी हुई है, right, but it is not important, लेकिन वो हुई है या नहीं हुई है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये महत्वपूर्ण नहीं है, या फिर कह सकते हैं कि वो पता नहीं है, बट क्या नहीं पता है कि ये कब हुई है। यानी कुछ चीजें हुई हैं वो हम जानते हैं हुई भी हैं या नहीं भी हुई हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, और ना ही ये पता है कि वो चीजें कब हुई हैं। तो वैसे सेंटेंसेस में भी presentperfecttense का इस्तेमाल किया जाता है। एज फॉर एग्जाम्पल, जैसे I have already seen that match, I don't want to see it again. कहता I have already seen that match, मैंने यह मैच पहले भी देखा है, लेकिन कब देखा है यह इंपॉर्टेंट नहीं है, उसने देखा है, राइट। कब देखा होगा, नहीं देखा होगा, कहां देखा होगा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट उसने देखा है, ये बात कही जा रही है। तो यहां भी क्या है, presentperfecttense का इस्तेमाल किया गया है। उसी तरह से दूसरा एक सेंटेंस मैंने लिखा कि have you ever been to Goa, क्या आप कभी गोवा गए हैं। कब गए हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्यों गए हैं ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्या आप गए हैं ये इंसिडेंट हो रहा है, लेकिन ये पता नहीं है कि वो इंसिडेंट कब हुआ है, लेकिन हुआ है, राइट। तो ऐसे सेंटेंसेस के अंदर भी presentperfecttense का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं तीसरे यूज की बात करें तो तीसरे यूज में कहा जा रहा है actions which happen in the past but have an effect in the present. कहता है कि कोई भी ऐसी क्रिया जो पास्ट में हुई है और उसका प्रभाव दिख रहा है किसमें, प्रेजेंट में, यानी वर्तमान में उसका प्रभाव दिख रहा है, तो ऐसे सेंटेंसेस के अंदर भी आप किसका इस्तेमाल कर सकते हैं, presentperfecttense का इस्तेमाल कर सकते हैं।
I hope आपको इसका डेफिनेशन और यूजेस पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। अब आइए जान लेते हैं कि आखिर हिंदी में अगर दिया गया हो कोई सेंटेंस तो उसको देख के हम कैसे कह सकते हैं कि दिया गया सेंटेंस हमारा presentperfecttense के अंदर है। फिर हम बात करेंगे इसके स्ट्रक्चर की कि इसके अलग अलग टाइप के सेंटेंसेज आएंगे, उसमें presentperfecttense का स्ट्रक्चर क्या होने वाला है। तो आइए देख लेते हैं कि आखिर हिंदी में इसको किस तरह से हम पहचान सकते हैं presentperfecttense को। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी वाक्य के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हो, चुका हूं, चुकी हूं, या फिर या है, ये है, ये है इत्यादि लगा हो तो वैसे सेंटेंस को presentperfecttense के अंदर कंसीडर किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लिख सकते हैं कि वह पत्र लिख चुका है। इसका मतलब क्या हुआ, यहां पे चुका है, it means कि यह सेंटेंस आपका किसमें लिखा हुआ है, presentperfecttense के अंदर लिखा गया है। अगर अगर ये आपका अफर्मेटिव सेंटेंस है और इसको ट्रांसलेट करना हो इंग्लिश में तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, he has written a letter. ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि इसके कुछ नियम है यहाँ पे। जैसे कि वह के लिए सब्जेक्ट वह हमारा है तो उसकी अंग्रेजी हम लोग क्या लिखते हैं, ही लिखते हैं, राइट। और चूंकि यह परफेक्ट टेंस में है इसलिए यहाँ पे हम जो ऑक्सिलरी की तरह यूज करेंगे वो या तो हैज यूज करेंगे या फिर have use करेंगे, वो डिपेंड करेगा कि हमारा सब्जेक्ट कौन सा है। यानी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हैज या हैव का इस्तेमाल होगा और वर्ब का यहाँ पे तीसरा फॉर्म यानी we three use करेंगे, फिर आपका जो ऑब्जेक्ट होगा, और अगर कोई आपने सेंटेंस में अदर वर्ड यूज किए हैं तो वो भी इसके अंदर आप लिख सकेंगे। तो यहाँ पे सिंटैक्स अगर इसका डिफाइन करना हो कि अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर presentperfecttense का सिंटैक्स क्या होगा तो आप लिख सकते हैं ही हमारा सब्जेक्ट है, उसके बाद हैज या हैव लगाएंगे एज पर सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब का तीसरा फॉर्म, फिर आपका जो ऑब्जेक्ट होगा वो, फिर अदर वर्ड लगाएंगे। तो ये सिंटैक्स हो गया subject, has, have, V three, object and other word, right. अब आइए देख लेते हैं कि निगेटिव सेंटेंसेज हो तो उसमें हम स्ट्रक्चर क्या लिख सकते हैं। सपोज करिए निगेटिव सेंटेंस हमने लिया, वह पत्र नहीं लिख चुका है, तो क्या लिखेंगे इसको, he hasn't written a letter.
यहाँ पे क्या है, ये हमारा सब्जेक्ट है, हैज have auxiliary verb की तरह यूज करेंगे, जो डिपेंड करेगा कि सब्जेक्ट कौन सा है। उसके बाद निगेटिव के लिए not use करेंगे, वर्ब राइट का थर्ड फॉर्म रिटेन होगा, लेटर हमारा ऑब्जेक्ट है। तो सिंटेक्स क्या हो गया, सब्जेक्ट प्लस हैज है, not V three object and other word. ये हुआ निगेटिव का सिंटैक्स। आप एक एक सिंटैक्स को याद रखेंगे तो आपको पूरा ये चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सिंटैक्स से ही आप आसानी से सेंटेंस का फॉर्मेशन कर सकते हैं। तो ये ज़रूरी है कि आप इन चीज़ों को याद रखें। अब आइए देख लेते हैं इंट्रोगेटिव में क्या स्ट्रक्चर होगा। जी हाँ दोस्तों, इंट्रोगेटिव में जैसा हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि दो तरह के सेंटेंसेस हम यूज करेंगे, एक जो कॉमन क्वेश्चन होगा और एक ऐसे जिसमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन यूज किए जाएंगे। तो दोनों तरह के स्ट्रक्चर्स यहाँ पे लिखे गए हैं। मैं आपको बताता हूँ, बड़ी आसानी से आप स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं। जैसे क्वेश्चन वर्ड हमने ले लिया, एक सामान्य क्वेश्चन है कि क्या राम क्रिकेट खेल चुका है। बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है ये और क्वेश्चन वर्ड है। अगर इसको ट्रांसलेट करना हो तो कैसे करेंगे? जैसा हम डिस्कस करते आ रहे हैं पहले ही कि जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन वर्ड होता है तो जो ऑक्सिलरी वर्ब हम सेंटेंस में यूज करते हैं उसको यहाँ पे पहले यूज करना होता है और सब्जेक्ट बाद में आता है। तो यहाँ पे हम have has use कर रहे हैं, क्योंकि राम क्या है हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो उसके साथ यहाँ पे क्या लगाएंगे, ऑक्सिलरी हैज लगाएंगे। तो हमने लिखा कि has Ram played cricket, right. Syntax क्या हो गया, हैज have पहले लगेगा डिपेंडिंग अपॉन the subject, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब प्ले का थर्ड फॉर्म प्लेड होता है, we three लिखा हमने, ऑब्जेक्ट हमारा क्या है, क्रिकेट है, और कोई अदर वर्ड सेंटेंस में है तो वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, यानी हैज है plus subject plus V three plus object plus other word. ये सिंटैक्स हो गया किसका, आपके इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन वर्ड का। अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस में आपका डब्ल्यू एच वर्ड हो तो फिर उसका सिंटैक्स क्या होगा। जैसे सपोज करिए कि एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, वह बाजार क्यों गया है। मैंने पहले ही बताया कि चुका है, चुकी है, ये रहे, या फिर या है, ये है, ये हो, तो भी वो क्या है, presentperfecttense के अंदर आएगा। तो यहाँ भी या है तो ये जो सेंटेंस है वो किसके अंदर है, presentperfecttense के अंदर है। तो वह बाजार क्यों गया है, ये एक डब्ल्यू एच क्वेश्चन है। तो हम लोग जानते हैं कि यहाँ पे जो इंट्रोगेटिव नॉर्मल क्वेश्चन वर्ड होता है उसमें हैज है पहले होता है, लेकिन जैसे ही वो डब्ल्यू एच वर्ड हमारा आ जाता है तो हम क्या करते हैं, उस हैज have के पहले वह डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे क्योंकि अंग्रेजी हमने लिखी क्या, why has he gone, go जाना होता है, उसका थर्ड फॉर्म क्या होता है, गॉन टू मार्केट। तो सिंटैक्स क्या हो गया यहाँ आपका, डब्ल्यू एच वर्ड पहले आया, उसके बाद फिर हमारा ऑक्सिलरी हैज have आया, फिर सब्जेक्ट ही, उसके बाद we three गो का गॉन, और फिर ऑब्जेक्ट, और फिर अदर वर्ड अगर कोई सेंटेंस में है तो वो भी यहाँ पे आप लिखेंगे। तो बड़ा ही आसान सा ये भी स्ट्रक्चर है, इसको भी आप आसानी से याद रख सकते हैं।
तो आइए आप एक बार देख लेते हैं इंट्रोगेटिव निगेटिव सेंटेंस के अंदर आखिर क्वेश्चन वर्ड और डब्ल्यू एच वर्ड में क्या स्ट्रक्चर होने वाला है। या आइए सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि अगर हमारा सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड हो तो उसमें क्या स्ट्रक्चर होगा। सपोज हमने एग्जांपल लिया, क्या तुमने एक पत्र नहीं लिखा है, तो हम क्या बनाएंगे, तुम चूंकि हमारे यहाँ सब्जेक्ट है और यू होता है उसकी इंग्लिश, तो यू के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, हैव का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए यहाँ मैंने लिखा have you not written a letter. तो सिंटेक्स यहाँ क्या लिखेंगे, हैज have पहले आ जाएगा सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और फिर अदर वर्ड, राइट। उसी तरह से अगर आपका डब्ल्यू एच वर्ड आ जाता है इंटरोगेटिव निगेटिव सेंटेंस के अंदर, लाइक वह बाजार क्यों नहीं गया है, तो क्यों क्या है यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड है, तो उसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे हम लोग। आपको पता ही है कि जब इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है तो हैज have पहले लगाते हैं presentperfecttense के अंदर, और जब वो आ जाता है डब्ल्यू एच क्वेश्चन में तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन में हम लोग क्या लगा लेते हैं, उस डब्ल्यू एच वर्ड को पहले यूज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा है why has he not gone to market. Syntax क्या होगा, डब्ल्यू एच वर्ड पहले आया, हैज have, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ड का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, और फिर अगर कोई अदर वर्ड है सेंटेंस के अंदर तो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे एडवर्ब्स भी हैं जो presentperfecttense के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि आखिर वो एडवर्ब कौन कौन से हैं जिनका इस्तेमाल presentperfecttense के अंदर किया जाता है और उसको याद रखना बेहद ज़रूरी है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए एक नज़र डाल लेते हैं कि आखिर वो एडवर्ब कौन कौन से हैं जिन्हें जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक लिस्ट बनाई है जो आप देख सकते हैं कि वो कौन कौन सा एडवर्ब है और कुछ मैंने एग्जाम्पल्स भी आपको दिया है ताकि आपको समझने में आसानी हो सके। जैसे कि ऑलमोस्ट है जिसका मतलब लगभग, ऑलरेडी जिसका मतलब होता है पहले ही, ऑलवेज जिसका मतलब होता है हमेशा, बिफोर पहले, एवर कभी, जस्ट अभी तक या तुरंत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, नेवर कभी नहीं के लिए यूज़ करते हैं, ऑफन अक्सर कोई चीज़ हो रही है उसके लिए यूज़ करते हैं, रिसेंटली यानी हाल ही में कुछ हुआ है तो उसके लिए यूज़ करेंगे ये एडवर्ब, सेवरल टाइम्स जब कोई चीज़ें कई बार होती हैं तो उसको सेवरल टाइम्स कहते हैं, और उसी तरह से एट जो है अभी तक के लिए यूज़ किया जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स आपको मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं जिससे आपका ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा कि कैसे यूज करना है। जैसे मान लीजिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया, he has almost done his work, मतलब कि उसने अपना काम लगभग ख़त्म कर लिया है। उसी तरह से he has already written a letter, वह क्या है कि पहले ही पत्र लिख चुका है।
थर्ड सेंटेंस लिया मैंने, I have met you before, यानी मैं तुमसे पहले ही मिल चुका हूं या पहले मिल चुका हूं। Have you ever seen the Hawa Mahal, क्या आपने कभी हवा महल देखा है? उसी तरह से he has just played and I have never played cricket, मैंने कभी भी क्रिकेट नहीं खेली है। इस तरह से हम इन एडवर्ब्स का इस्तेमाल presentperfecttense में कर सकते हैं। या दोस्तों अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ आपको इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो हमेशा मिलती रहे उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।